पाठ दो, अकबर और बीरबल। पाठ से पूर्व, बुद्धि हमें मान सम्मान दिलाती है। इसके प्रयोग से सभी प्रश्न हल हो जाते हैं। आइए पाठ पढ़कर जाने कि बीरबल ने अपनी बुद्धि के प्रयोग से क्या किया। बीरबल बादशाह अकबर के नवरत्नों अर्थात उनके नौ मंत्रियों में से एक थे। बीरबल विद्वान, बुद्धिमान और हाजिर जवाब थे, इसलिए बादशाह को वे बेहद प्रिय थे। बीरबल का मान सम्मान देखकर कुछ दरबारी उनसे जलने लगे। एक दिन उन सभी ने भरे दरबार में कहा, बादशाह सलामत, बीरबल में ऐसी कौन सी विशेषता है जो हम लोगों में नहीं है? क्या बीरबल हम लोगों से अधिक बुद्धिमान है, जो जहांपना की कृपा उन पर इतनी अधिक रहती है? बादशाह मुस्कुरा दिए और कुछ सोचकर उन्होंने चुपचाप ज़मीन पर एक रेखा खींचकर कहा, जो इस लकीर को बिना काटे छांटे छोटा कर देगा, आज से वही सबसे अधिक बुद्धिमान माना जाएगा। अब सभी दरबारी एक दूसरे का मुँह ताकने लगे। उन्हें कुछ समझ नहीं आया। सभी चुपचाप बैठे रहे। बादशाह ने सभी दरबारियों को कई बार ललकारा भी, लेकिन वे सभी चुप्पी साधे और आँखें नीची किए बैठे रहे। बीरबल दरबारियों को देख देख कर मुस्कुराते रहे। अंत में किसी को आगे आते न देखकर बीरबल ने उस लकीर की बगल में एक बड़ी लकीर खींच दी और कहा, जहाँ पना पहली लकीर बिना काट छाट के छोटी हो गई। बादशाह ने वाह वाह कहकर अपने गले का कीमती हार उतार कर बीरबल को दे दिया। शिकायत करने वाले दरबारियों का सिर नीचा हो गया। वे सभी मुँह लटकाए अपनी अपनी जगह पर बैठ गए।